नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News और मैं हूं आपके साथ सृष्टि मैथानी। आइए एक, एक नजर डालते हैं आज की खबरों पर। ईरान के सेंट्रल शहर इस्फहान में ड्रोन से हमला किया गया है। एक सैन्य संयंत्र में एक जोरदार धमाके की आवाज सुनी गई। हालांकि ईरान के रक्षा मंत्रालय ने बताया कि ये एक नाकाम ड्रोन हमला था। सुरक्षा अधिकारियों ने बताया है कि इस हमले में कोई हताहत नहीं हुआ है। वहीं ईरानी स्टेट ब्रॉडकास्टर आईआरआईबी ने रविवार सुबह अपनी वेबसाइट पर हमले को लेकर ये जानकारी दी है। रक्षा मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि शनिवार देर रात को एक ड्रोन हमले के जरिए सेंट्रल सिटी इस्फहान में देश के रक्षा मंत्रालय से जुड़ी एक सैन्य साइट को निशाना बनाया गया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशवासियों के साथ मन की बात करेंगे। साल 2023 में पीएम पहली बार लोगों को इस कार्यक्रम के तहत संबोधित करेंगे। वहीं पीएम ने न्यू इंडिया में हो रहे बदलावों और देश की प्रगति को लेकर कई कहानियां देश के साथ साझा कर सकते हैं। इसी के साथ पीएम आत्मनिर्भर भारत में युवाओं की भूमिका पर भी अपने विचार शेयर कर सकते हैं। बता दें कि पीएम मोदी की तरफ से देश को अपने विचार साझा करने वाले इस रेडियो कार्यक्रम का ये सत्तानवा एपिसोड होगा। वहीं दिल्ली के विजय चौक पर बीटिंग द रिट्रीट समारोह में आज भारत का सबसे बड़ा ड्रोन शो दर्शकों को मंत्रमुग्ध करेगा। वहीं भारतीय शास्त्रीय रागों पर आधारित धुनें समारोह का आकर्षण होंगी। राष्ट्रपति और सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर द्रौपदी मुर्मू इस समारोह में हिस्सा लेंगी। सेना, नौसेना, वायुसेना और राज्य पुलिस व केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के संगीत बैंड उनतीस मनोरम और पैर थिरकने वाली भारतीय धुनें बजाएंगे। समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी शामिल होंगे। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बिना नाम लिए कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर कटाक्ष किया है। एस जयशंकर ने कहा कि जानबूझकर कुछ लोग चीन के मुद्दे पर गलत जानकारी फैला रहे हैं। एस जयशंकर ने कहा कि सन उन्नीस सौ बासठ में भारत की जमीन पर चीन ने कब्जा कर लिया था, फिर भी कुछ लोग ऐसे बताते हैं कि ये कल परसों ही हुआ है। बता दें कि विदेश मंत्री एस जयशंकर ने महाराष्ट्र के पुणे में अपनी पुस्तक द इंडिया वे के मराठी अनुवाद भारत मार्ग के विमोचन के मौके पर संबोधित करते हुए कांग्रेस नेता पर निशाना साधा है। वहीं मौसम ने एक बार फिर अपना मिजाज बदल लिया है। खिलखिलाती धूप के बाद मौसम वैज्ञानिकों ने आज दिल्ली के कुछ हिस्सों में बादल छाने और बारिश का अनुमान जताया। मौसम विभाग के मुताबिक 31 जनवरी से 3 फरवरी तक मौसम साफ रहने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान 17 और 11 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। वहीं शहर का वायु गुणवत्ता सूचकांक 236 है, जो कि खराब श्रेणी में दर्ज किया गया है। राजधानी में मौसम आंख मिचौली खेल रहा है। कभी सर्द हवा चलने लगती है तो कभी गर्मी का एहसास होता है। बीते दिन भी सर्द हवा ने ठिठुरन बढ़ाई तो वहीं धूप ने लोगों को राहत दिलाई है। अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए TNP News.